Hello everyone, welcome back to roadsideinvestor. अगर आप चैनल फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन जरूर से ऑल प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। सो आज की इस वीडियो में बात करेंगे हम गैलेक्टिको कॉर्पोरेट सर्विसेज लिमिटेड के बारे में, जो भी चार रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है और स्टॉक अस्सी रुपये के लेवल से गिर के चार रुपये के आसपास आ गया है। तो क्या स्टॉक वापस अस्सी रुपये तक जाते हुए देखने को मिल सकता है? ये स्टॉक में आपको और अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल सकती है। पूरा बताऊंगा आज के इस वीडियो में। उस स्टॉक में बहुत सारी वीडियो बना चुका हूँ, जब स्टॉक में अच्छी खासी तेजी देखने को मिल रही तब भी मैंने इस पर वीडियो बनाया था, और अभी आपको गिरावट देखने को मिल रही तब भी मैं फिर से वीडियो बना रहा हूँ। और उससे पहले एक बार आप निफ्टी देख लेते हैं। आज के निफ्टी देख सकते हैं इक्कीस हज़ार सात सौ के लेवल के आसपास ट्रेड कर रहा है, और कल के दिन अगर ये इक्कीस हज़ार आठ सौ के लेवल को टच कर लेता है तो आराम से आपको बजट से पहले पहले बाईस हज़ार तक जाते हुए देखने को मिल सकता है, और फिर वहाँ से आपको एक अच्छा खासा करेक्शन देखने को मिल सकता है, बीस हज़ार तक भी आते हुए देखने को मिल सकता है। तो उससे आपको घबराना नहीं है। अगर आपके जो फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग स्टॉक है जिन्होंने अच्छे रिटर्न नहीं दी तो उसको आराम से आप होल्ड कर सकते हैं, और जिनको आप बाई करने की सोच रहे हैं वो आपको अच्छे खासे करेक्शन के बाद अच्छे खासे प्राइस पे देखने को मिल जाएंगे, तो आप उसमें अच्छी खासी होल्डिंग बढ़ा सकते हैं। तो बस मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि फिलहाल आप ऐसे पेनी स्टॉक से दूर रहिए जो इसमें बहुत ज़्यादा रिस्क है, क्योंकि बहुत ही कम ऐसे पेनी स्टॉक होते हैं जो फ्यूचर में अच्छे रिटर्न दे सकते हैं। और मुझे वो Galactico Corp हो गया, गोयल एल्यूमिनियम हो गया, अक्षिता कॉटन हो गया, बी एस इन्फोटेक हो गया, विकास लाइफ केयर हो गया, शालीमार हो गया, संस्कृत हो गया, जी टी इंफ्रा हो गया, ऐसे बहुत सारे पेनी स्टॉक है, इनमें वो बात नहीं लगती। अगर आप पेनी स्टॉक बाई ही करना चाहते हैं तो अद्विका कैपिटल बाई करके दो रुपये के आसपास ट्रेड कर आराम से आपको आठ से नौ रुपये तक जाते हुए देखने को मिल जाएगा। मैंने उस पर वीडियो बना रखी है। और अगर आप बाई ही करना चाहते हो तो आप थोड़ा रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेना चाहते तो आप आराम से बीसीजी को बाई कर सकते हैं, ब्राइटकॉम को, वो आराम से आपको अच्छा खासा रिटर्न बना के दे सकता है। जैसे हमने आपको जिप बताया था जब वो छः रुपये पे ट्रेड करा था, आज देख सकते हैं चौदह से पंद्रह रुपये का ट्राई अचीव हो चुका है। वैसे तो हमने इसमें से निकलने की सलाह दे दी है, पर आप अच्छे अच्छे पेनी स्टॉक अभी बहुत ही कम है, पर आप उनकी तरफ जा सकते हैं, जिससे कि मैंने अपने वीडियो में बता रखा है। और भी उसमें ऐसे नहीं बोल रहा हूँ, मैंने सब पे वीडियो बना रखी है। एच एस सी एल पे वीडियो बनाई थी जब वो चालीस रुपये पे चल रहा था, आज देख सकते हैं तीन सौ रुपये के आसपास वो ट्रेड कर रहा है। तो फंडामेंटल देखिए, चाहे वो पेनी स्टॉक हो, चाहे वो स्मॉल कैप हो, चाहे मिड कैप हो, लार्ज कैप हो, सब में फंडामेंटल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप छः महीने के लिए बाई कर रहे हो तो भी, आप पाँच साल के लिए बाई कर रहे हो तो भी, इसके अगर आप फंडामेंटल देखें तो बहुत ही ज़्यादा खराब है। अगर आप इसका क्वार्टर रिजल्ट देखेंगे, कंपनी का सेल्स सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, कंपनी का सेल्स जून टू थाउजेंड ट्वेंटी में देखिए फाइव पॉइंट नाइन्टी फोर था कंपनी का सेल, जो कि अभी देखते हैं सेल्स डिक्रीज होकर सितंबर two thousand twenty three four point fifty four हो चुका है। तो यहाँ देख सकते हैं कंपनी का सेल्स ही नहीं बढ़ रहा है, तो सीधी सी बात है प्रॉफिट कहाँ से बढ़ेगा। यहाँ देखते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट जीरो पॉइंट नाइन्टी टू था, जो कि जीरो पॉइंट सिक्सटी टू देखने को मिल रहा है। तो यहाँ देख सकते हैं कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी घटते हुए देखने को मिल रहा है। तो इसका क्वार्टर रिजल्ट बहुत ही खराब है। बैलेंस शीट देखिए, इक्विटी कैपिटल मार्च टू थाउजेंड एटीन में फाइव पॉइंट फोर्टी थ्री था, जो कि फोर्टीन पॉइंट नाइन्टी देखने को मिल रहा है। वहीं अगर आप शेयर होल्डर पैटर्न देखें तो इसमें ना तो एफ आई की होल्डिंग है, ना ही डी आई की, ना फॉरेन इन्वेस्टर है, ना डोमेस्टिक इन्वेस्टर है, और ना ही पब्लिक है, ना ही गवर्नमेंट है। तो इसका शेयर होल्डर पैटर्न तो ऐसे ही खराब है। अगर आप प्रमोटर की भी होल्डिंग देखें, दिसंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी में सेवेंटी टू पॉइंट जीरो फोर थी, जो कि घटकर सितंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में फाइव सिक्स पॉइंट सेवेंटी सिक्स देखने को मिल रही है। तो यहाँ देख सकते हैं कि प्रमोटर को अपनी कंपनी विश्वास नहीं, प्रमोटर अपनी होल्डिंग को डिक्रीज करते जा रहे हैं, और प्रमोटर से आपको कोई अच्छा नहीं बता सकता है कंपनी का फ्यूचर क्या है क्या नहीं, और यहाँ प्रमोटर ही डिक्रीज होते हुए देखने को मिल रहे हैं। तो पता नहीं व्यूअर्स आप अपनी होल्डिंग को क्यों बढ़ा रहे हो, मुझे समझ में नहीं आता आप ऐसे स्टॉक को बाई क्यों कर लेते हो। Forty three point twenty five.
अगर आप चार्ट भी देखिए तो देख सकते हैं छः महीने में स्टॉक फिफ्टी टू परसेंट गिर चुका, आधे प्राइस पर आ चुका है। साल भर में देखिए सिक्सटी सेवन परसेंट, पाँच साल में देखिए तो टू एट्टी सिक्स परसेंट का अभी भी रिटर्न देखने को मिल रहा है। आपको ऐसा लग रहा है कि अस्सी रुपये वापस चल जाएगा, मैंने इसको यहाँ बीस रुपये बाई किया, दस रुपये बाई किया, बहुत ही सही प्राइस है। पर जिन्होंने इसको पहले बाई किया अभी भी देख सकते हैं ओवर वैल्यूड ही है स्टॉक। मैक्स देखिए आप तो स्टॉक लिस्ट हुआ था वन पॉइंट फिफ्टीन पे, अभी फोर पॉइंट फोर्टी फोर पे ट्रेड कर रहा है। तो अच्छे अच्छे स्टॉक तो अभी भी अपनी लिस्टिंग प्राइस से नीचे ट्रेड कर रहे हो। आप ऐसे पेनी स्टॉक को सोच के बैठे हैं कि आपको अस्सी रुपये ज़्यादा देखने को मिलेगा, तो ऐसा नहीं होगा। आराम से आपको एक दो रुपये तो वापस आते हुए देखने को मिल सकता है, पर बहुत ही कम ऐसा चांसेस है कि आपको अस्सी रुपये तक जाते हुए देखने को मिलेगा। फिर भी अगर आप इसको बाई करने की सोच रहे हैं तो अपनी एनालाइज जरूर कर लीजिएगा। मैं तो आपको इसको भी बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।